Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं जीनस पावर के बारे में, जो कि हमारे मेंबर ने ही रिक्वेस्ट किया है। तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। इंडेक्स व्यू के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। इस टाइप के डेली फ्री लर्निंग ट्रेड्स वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, short term long term stock sessions मिल जाएंगे, तो ये जाकर आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल अगर हम अभी देखेंगे तो मैंने आपको पहले बाइंग के लिए दिया था अगस्त के आसपास, और उसके बाद से मैंने करीब दो या तीन वीडियोज़ आपको टोटल दिए हैं। यहाँ पर वन टू थ्री के आसपास का टारगेट कंप्लीट किया, सेलिंग आया। जब यहाँ पर ट्रेड करा था मैंने तब भी कहा था, यहाँ कहीं पर भी मैंने I think आपको एक वीडियो दिया है, सेम चैनल या आपको शायद सेकंड चैनल पर हमारे मिल जाएगा, और क्लियरली कहा था कि इसका सपोर्ट है, तो इसका जब तक ब्रेकडाउन नहीं मिलता है तब तक नेगेटिव नहीं है। सेकंड, अभी के लिए स्टॉक यहाँ पर आपको वॉलेटाइल या साइडवेज दिख सकता है, तो अगर ये रेंज हम ब्रेकआउट करके निकलते हैं तो टॉप तक का टारगेट टॉप ब्रेकआउट होगा, तब आप आगे प्लान कर सकते हो। बाकी यहाँ पर क्योंकि ये सर्किट में चला है तो इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा अपडेट इसमें किया नहीं था, क्योंकि डायरेक्टली सर्किट में मूव कर रहा है तो कोई फ़ायदा नहीं बनता। सेम चीज़ है, अभी भी continue up down up down, volatile ज़्यादा दिख रहा है, तो अगर आप सेफ ट्रेडिंग करते हो तो मेरे अकॉर्डिंग अवॉइड करिए। अगर आप फिर भी बाइंग करना चाहते हो तो सेम चीज़ है, यहाँ पर करीब 440 के समथिंग एक ब्रेकआउट पर आप प्लान कर सकते हो, लेकिन अगेन रेजिस्टेंस जो है वो फोर सेवेंटी समथिंग होने वाला है, तो जब तक इसका ब्रेकआउट नहीं होता तब तक कोई बड़ा मोमेंटम नहीं बनेगा, ठीक है। तो अभी भी आप इसी रेंज में ट्रेड कर सकते हो। बाकी स्टॉक अच्छा दिख रहा है, बाइंग के लिए है, अभी टॉप पर ट्रेड कर रहा है, नेगेटिव नहीं है ज़्यादा, लेकिन वॉलेटाइल जिस हिसाब से कर रहा है तो आने वाले टाइम में कभी भी शार्प सेलिंग आपको देखने के लिए मिल सकती है, तो हमेशा अलर्ट रहिएगा, ये रेंज लगा कर रखिए। कभी भी अगर ये रेंज का ब्रेकडाउन आपको देखने के लिए मिलता है तो फिर इसको गलती से भी होल्ड करने के लिए प्लान मत करिएगा, अगर आपका सिर्फ शॉर्ट टर्म का व्यू है, क्योंकि सिर्फ शॉर्ट टर्म का अगर व्यू है तो ये कंप्लीटली नेगेटिव बन सकता है और फिर आने वाले टाइम में आपको ठीक ठाक करेक्शन ये दे सकता है। क्या सपोर्ट लेवल निकल कर आ सकते हैं? तो पहला जो सपोर्ट है वो करीब थ्री फोर्टी के समथिंग, पहला तो ये वाला लेवल है, इसका ब्रेकडाउन ब्रेकडाउन करते हैं तो थ्री फोर्टी का लेवल है। देन इसके बाद करीब करीब आपको दिखेगा टू नाइन्टी फाइव और देन हम बॉटम तक आ सकते हैं जो कि करीब यहाँ पर टू थर्टी का लेवल है। ये लेवल्स बहुत बड़े हैं, तो ऐसा नहीं है कि दो दिन में आ जाएगा, चार दिन में आ जाएगा, एक एक लेवल हम वर्क करेगा, मतलब एक लेवल आएगा फिर जाकर आप सेकंड लेवल की तरफ देख सकते हो। तो फिलहाल अभी तो ये ब्रेकडाउन है, अगर ये ब्रेकडाउन करता है तो नेगेटिव बनना स्टार्ट होगा सबसे पहले, ठीक है। तो पहला सपोर्ट हमें टू थ्री फोर्टी का दिखने वाला है। थ्री फोर्टी अगर सपोर्ट नहीं लिया तब आगे की बात रहेगी, अदरवाइज यहाँ पर हो सकता है यहाँ पर आकर फिर स्टॉक यहाँ से रिवर्स कर जाए, ठीक है। तो इन लेवल्स को आप मार्क करके रख सकते हैं, ये आने वाले टाइम में आपको सपोर्ट की तरह काम कर सकते हैं। रेजिस्टेंस की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर अपसाइड पर, तो पहला ये ब्रेकआउट है, बट मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा कन्फर्मेशन नहीं है, ठीक है। तो इसका टॉप मार्क करो सबसे पहले, जो अभी इसने रेजिस्टेंस लिया है, और इसको हम थोड़ा सा यहाँ पर मार्क करेंगे ये, ठीक है। इस टाइप से ये रेजिस्टेंस बनेगा, ये आ, तीन चार पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। अगर हम इसको क्रॉस करके निकल जाते हैं तो डायरेक्टली आपको करीब फाइव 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 फिफ्टी फाइव या फाइव फोर्टी यहाँ पर कहीं पर रेजिस्टेंस अगला देखने के लिए मिलेगा, इसको क्रॉस करता है तो फिर हम आगे देख लेंगे, ठीक है। तो ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं, इनको आप मार्क करके रख सकते हैं। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.